अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Paru Ki Duniya. कैसे हैं आप सब लोग? चलो मैं आज आप लोगों को एक ऐसा इफ़ेक्टिव hair oil बताती हूँ जिससे आप लगाएंगे तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपके जो बाल जो जा रहे हैं वो बाल आपके झड़ना बंद हो जाएंगे, आपकी डेंसिटी बढ़ जाएगी, आपकी वॉल्यूम बढ़ जाएंगे। आप देख सकते हैं ये बालों को कितने इसमें से हमारे बाल सर से बाल झड़ रहे हैं। हमारे टेंशन्स की वजह से, hair oil की वजह से, पानी की वजह से, इसकी वजह से हमारे जो hair fall है वो होते जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग इसके लिए एक काम कर सकते हैं, हम लोग अपने होममेड हम लोग hair oil बना सकते हैं एंड थर्टी डेज़ में आप इसके चेंजेस देखेंगे। अगर आप इसको सही तरीके से हफ्ते में तीन दिन अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं, अगर आप रात में लगाते हैं और सुबह धो लेते हैं आप इसको और थर्टी डेज़ इस्तेमाल करते हैं तो आप इसको ज़रूर आपके बालों में आप चेंजेस पाएंगे इंशाल्लाह। देखिए आज हम लोग इसको रेड ऑनियंस लेंगे। रेड ऑनियंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रेड ऑनियंस में ये कुदरती इसमें आयरन होता है, विटामिन सी होता है, विटामिन बी सिक्स होता है, मैग्नीशियम है, इसमें फाइबर, मिनरल्स, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमारे बालों के लिए इम्पॉर्टेंट है। इसके साथ साथ हम लोग गार्लिक लेंगे। गार्लिक मैंने टेन पीसेस ली हूँ और ये है kalonji टू टेबल स्पून्स और ये वाला जो स्पून था इससे मैंने टू टेबल स्पून्स ली हूँ। और ये है मेथी दाना। मेथी दाना हमारे बालों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट और अच्छी चीज़ है। ये है कड़ी पत्ता फ्रेंड्स। ये कड़ी पत्ता मैं बोलती हूँ ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हमारे बालों में कड़ी पत्ता और ये जो प्याज है, ऑनियन है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ है। कड़ी पत्ता मैंने फुल प्याला ली हूँ फ्रेंड्स। अगर आपके पास इससे ज़्यादा भी कड़ी पत्ता मौजूद है तो आप कड़ी पत्ता डाल सकते हैं। कड़ी पत्ता डालने से हमारे बालों को स्ट्रेंथ आ जाएगी। अब आपको क्या करना होगा, जो ऑनियंस है या तो हम लोग उसको पेस्ट बना लेंगे या आप इसको कट करके भी आप इसको पका सकते हैं, बॉईल कर सकते हैं। देखिए मैं इसको पेस्ट बना रही हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ कि हमारे बालों में वो जो ऑयल रहे उसमें स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा है, तो मैं इसकी वजह से इसको पेस्ट बना रही हूँ। ये सारी चीज़ें मैंने आपको जो बताई थी इसका हम लोग पेस्ट बना देंगे, फ़ाइन पेस्ट करेंगे ताकि वो जब ऑयल में जब पके तो वो ऑयल अपना सारा वो जूस छोड़ दे, जो, जो जितना ऑनियंस थे, मेथी दाना, kalonji, कड़ी पत्ता एंड जो गार्लिक था वो सारा अपना जूस छोड़ के वो ऑयल में आ जाए। देखिए आपको अभी इसको मिक्सी में पीसना है। मिक्सी में हो सकता है ये पीसे नहीं जाए तो आप क्या करेंगे, हाफ हाफ करके इसको पीस लीजिए। ओके, तो आप इसमें थोड़ा सा तेल डाल के कोकोनट ऑयल जो है, कोकोनट ऑयल डालेंगे हम लोग और उसमें पीसेंगे। अभी आपको लग रहा है कि अगर पीसे नहीं जा रहा है तो आप अब जितना आपको कोकोनट ऑयल चाहिए, देखिए इसमें मैंने हाफ लीटर कोकोनट ऑयल ली हूँ। आपको इससे ज़्यादा चाहिए तो आप सिक्स हंड्रेड ग्राम्स कर सकते हैं। मैं थोड़ा थोड़ा करके डाली हूँ। पहले मैंने टू, टू कप्स डाली, मेरे एक कप हंड्रेड ग्राम्स के थे, मैंने पहले दो कप डाली। मैंने फिर थोड़ी देर के बाद में मुझे फिर और थिकनेस उसकी ये हो रही थी तो मैंने थ्री हंड्रेड ग्राम्स टोटल मैंने इसमें फाइव हंड्रेड ग्राम्स मेरे पास आ, ये हाफ लीटर मैंने इसमें ऑयल डाली हूँ। ये देखिए ये पैन जो होगा आपका थिक, उसका जो बेस रहेगा वो थिक रहना चाहिए, क्योंकि हम लोग को इसको पकाना है, हम लोग को इसको जलाना नहीं है। इसको स्लो गैस पर आप अराउंड ट्वेंटी मिनट्स इसको पकाएंगे। ओके, जब आप ट्वेंटी मिनट्स पकाएंगे तो आप देखेंगे कि ये लाइट ब्राउन कलर हुआ है और वो पकते पकते ही इंशाल्लाह वो डार्क ब्राउन कलर हो जाएगा। जब तक हम लोग को इसको गैस को हम लोग को हाई फ्लेम पे करना ही नहीं है, बस धीमी आंच पे आप एक साइड रख दीजिए और आप अपना काम करते रहिए और उसको बस हिलाते रहिए, ताकि वो जो स्लोली स्लोली वो जितने आपके जो जो उसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो अपना टेस्ट, अपना जो अपनी जो जो उसकी जो क्वालिटीज़ है वो अपने क्वालिटीज़ वो ऑयल में छोड़ दें। देखिए हम लोग इसमें kalonji डाले हैं, मेथी दाना डाले हैं और गार्लिक डाले हैं। ये तीनों चीज़ों भी हमारे बालों की डेंसिटी को बढ़ाएगी। ओके, जो हमारा hair oil है, हमारे hair oil में ये हम हम लोग को hair oil से हमारे जो hair fall है इसको स्टॉप भी करना है और इसको डेंसिटी भी बढ़ाना है। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अभी इसको तीन, पहले तीन प्याले डाली थी, तीन बाउल्स डाल दी थी, तो फिर मुझे लगा कि नहीं इसको एक और बाउल चाहिए, तो मैंने एक और बाउल डाली। टोटल मैंने उसमें five hundred grams of five hundred M L of मैंने आ, ये डाली हूँ उसमें ऑयल डाल, कोकोनट ऑयल डाली हूँ। ओके, टोटल मैंने अभी डाल के हम लोग इसको मिक्स करेंगे और उसको गैस चढ़ा, गैस पर हम लोग रख देंगे उसको। आ, इसका मेन ये है कि इसको जितना पकाएंगे तो वो अपना सारा कुछ जूस जो है वो ऑयल में छोड़ देगा। मैं आपको एक और भी चीज़ बता दूं कि आप जब ये ऑयल लगाने लग जाएंगे तो ऑल ऑफ द सडन आपके जो बाल की जो hair fall है वो स्टॉप नहीं होगी। याद रखिए जो हमारे बाल कमज़ोर हैं अंदर से, आ, किसी भी डेफिशिएंसी की वजह से हो सकता है, या तो हमारे खाने पीने की वजह से हो सकता है, या हम लोग पानी सही तरीके से नहीं पी रहे, या हमारे में कुछ आयरन की कमी है, या किसी भी चीज़ की वजह से जो हमारे hair fall हो रही है, या पानी की जो हम लोग जो नहाते हैं जो पानी भी आ रहा है उसकी वजह से भी चेंजेस होने की वजह से भी hair fall होते हैं। अगर किसी भी चीज़ से hair fall हो रहे हैं तो suddenly all of the sudden आप ये ऑयल लगाएंगे और आप सोचेंगे कि मेरे hair fall स्टॉप हो जाए, ऐसा कभी भी नहीं आता होता है। अगर आप कोई भी hair fall, कोई भी ऑयल लेते हैं तो सडनली hair fall स्टॉप नहीं होगा। अगर आप इस ऑयल को कंटिन्यूसली लगाएंगे, आप डे वन से आप देखेंगे कि आपकी डेंसिटी बढ़ते जा रही है। डे वन में क्या थी, डे फिफ्टीन पे क्या है, ट्वेंटी फाइव पे, और डे थर्टी तक आपकी जो स्ट्रेंथ है बालों की, जो आपकी जो जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ती जाएगी। बल्कि आपको ऐसा लगेगा कि मेरे बाल तो गिर रहे हैं, मेरे hair fall हो रहे हैं। hair fall के साथ साथ आप याद रखिए कि आपको न्यू बाल भी आ रहे हैं। जो आपकी जो जगह पे जो आपके बाल गए हुए थे वहाँ पर कुदरती आपके न्यू बॉल, न्यू आपके जो बाल हैं वो आपके वहाँ से निकलने लग जाएंगे। यानी आपको न्यू बाल आ रहे हैं और आपकी डेंसिटी जो है उसकी डेंसिटी बढ़ जाएगी। भले से आपके बाल hair fall होते रहे, आप टेंशन मत लीजिए, बिल्कुल भी आप उसकी फ़िक्र मत कीजिए, क्योंकि आपके न्यू बॉल जैसे बेबी बॉर्न के लिए कैसे आते हैं बाल नहीं आते हैं, उस तरीके से आपके बाल नहीं आते रहेंगे। देखिए आप उसको, आप इसका कलर देख सकते हैं कि स्लाइट कलर चेंज होते जा रहा है। मैंने इसको बिल्कुल भी हाई गैस पे नहीं पकाई हूँ, स्लो गैस पे था, ये पक रहा था, पकते पकते अराउंड 15-20 मिनट्स हो गए थे फ्रेंड्स। और इसको देखिए आप, इसके सारे कलर चेंज हो रहे हैं और इसका जो ऑयल था वो एब्जॉर्ब करके ले रहा है और उसके बाद अभी अपना ऑयल ये छोड़ देगा, क्योंकि ये मेरा पैन बहुत बड़ा था, शायद आपको ऑयल कम नज़र आ रहा है, बट इसमें से जब मैं आपको निकालूंगी तो आपको समझ में आ जाएगा कितना। तो मैंने इसको थोड़ी सी, जब ये पक गया था तो मैंने इसको गैस जब ऑफ़ करके जब ये ठंडा हो गया तो मैंने थोड़ी देर इसको कवर करके रख दी ताकि वो अपना सारा जूस जो है वो ऑयल में छोड़ दे। देखिए फ्रेंड्स, ये सारा ये पकने के बाद इस कंडीशन में आपका हो जाएगा। अभी आपको सबसे मेन चीज़ जो करना है, आप इसको छानेंगे। छानने के लिए आपको या तो स्ट्रेनर लेना होगा, कोई भी छानी आपके जो घर पे है आप ये छन्नी जैसी लेंगे, या आपके पास कॉटन का कपड़ा है, आपके आप कॉटन के कपड़े में कंफर्टेबल है तो आप कॉटन के कपड़े में डालिए और एक साथ में आप छान लीजिए, कोई मसला नहीं है। इसके अगर आपका कॉटन का कपड़ा, आप चाहती हैं कि कॉटन का कपड़ा नहीं है आपके पास, तो आपके पास कोई भी स्ट्रेनर होगा, आप स्ट्रेनर में डाल के उसको छान लेंगे। अभी एक बार जब आप छानेंगे तो आपको हल्का सा उसमें छोटे-छोटे पीसेस या कुछ भी नज़र आ सकते हैं। तो मैंने इसको दो बार छानी, फर्स्ट बार छान ली एंड सेकेंड बार मैंने इसको सारा निकाल के, आप इसमें बिल्कुल ऑयल नहीं छोड़ेंगे क्योंकि ये वेस्ट है, ये आपको फेंकना है। इसमें आप देखेंगे कि आपने जितना हो सके आप उसको ऑयल को निकालना है। इसके लिए ही आप अगर आप आ, आ, कपड़े से आप ये करते हैं तो आपको बहुत अच्छा हो जाएगा। कपड़े से आप निकाल सकते हैं, कपड़े से क्या हो जाएगा, बहुत इजीली निकल जाएगा। ठीक है, आपको इसको अच्छी तरह से निकालना है। देखिए फर्स्ट टाइम था मेरा, जब मैंने फर्स्ट टाइम छानी थी तो इस तरीके से थोड़ा सा आपको नीचे मडी मडी नज़र आएगा। फिर मैंने जब सेकंड टाइम इसको क्लियर की तो वो फिर सारा कुछ क्लीन हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो जाएगी वो है विटामिन ई के कैप्सूल्स। ये है मेरे पास विटामिन ई के कैप्सूल्स, ये आपको कहीं पर भी मिल जाते हैं, फार्मेसी में कहीं पर भी मिल जाते हैं। 500 ml आधा लीटर के ऑयल के लिए, कोकोनट ऑयल के लिए दो विटामिन ई कैप्सूल्स काफ़ी हो जाएंगे। ये मैजिक है फ्रेंड्स, मैजिक है। आपके बालों को वो चेंज कर देगी, आपकी बालों की डेंसिटी बढ़ा देगी, आपकी बाल बालों की स्ट्रेंथ बढ़ा देगी। विटामिन ई के, विटामिन ई के कैप्सूल्स इतने फ़ायदेमंद हैं हमारे बालों के लिए। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए आपके बालों में कितनी चेंजेस आई है इंशाल्लाह। अगर आपके hair fall हो भी रहे हैं तो आप बिल्कुल फ़िक्र मत कीजिए, क्योंकि न्यू आपके न्यू आपके बाल आ रहे हैं, कहीं ना कहीं से आपके न्यू बाल आ रहे हैं और आपकी डेंसिटी बढ़ रही है। देखिए आप इसको, आपके पास अगर कोई जार है, किसी भी जार में ले सकते हैं, आपके पास जो घर में जो जार होता है वो जार में आप डाल सकते हैं, प्लास्टिक हो गया, कांच का हो गया, किसी भी जार में आप इसको डाल के एयर टाइट करके आप इसको सिक्स मंथ्स तक आप यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि कोई कांच का ही जार हो या प्लास्टिक का जार हो, आप प्लास्टिक के जार में भी डाल के आप इसको सिक्स मंथ्स तक आप बिना टेंशन के इसको रूम टेम्परेचर पर रख सकते हैं और आप इसको रख यूज़ कर सकते हैं। बस इतना ही है कि आप इसको सर पे जब डालेंगे तो उसको अच्छी तरीके से मसाज करेंगे। मेन मसाज है, हम लोग सर वो जड़ में नहीं डालते, हम लोग सिर्फ बालों पे लगाते हैं, उसका कुछ भी फ़ायदा नहीं है। आप उसके रूट्स पे डालेंगे, रूट्स में डालेंगे और उसको आप अच्छी तरीके से फाइव मिनट्स आप मसाज करेंगे। एक एक पोर्शन बाल का जो रहेगा उसको फाइव मिनट्स आप मसाज करेंगे। जब भी आपके बालों की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, आपकी डेंसिटी आप देखेंगे, आप उसकी बा, बालों की जो डेंसिटी है वो वॉल्यूम जो है आपकी बढ़ गई है। इंशाअल्लाह आप ट्राई कीजिए, आप इसको बनाइए, आप अपने घर पे अपनी फैमिली में सबको शेयर कीजिए और उसको बनाकर आप देखिए, वन मंथ आप यूज़ कीजिए फ्रेंड्स, इंशाअल्लाह देखेंगे आपके बालों में जो स्ट्रेंथ है, जो स्मूथनेस है, सारा कुछ आपके बाल हेल्थी हो जाएंगे। आप इसको ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए आपको कैसा लगा ये hair oil. ये homemade hair oil है और इसको मैंने खुद ट्राई की हूँ, आप भी ज़रूर इसको ट्राई कीजिए और देखिए आपके हेयर, आपके बाल कितने स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ में अच्छे होते हैं। आप इसी तरीके से मेरे चैनल को देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। अपने दुआओं में याद रखिए, अपना ख्याल रखिए और ज़रूर इस ऑयल, hair oil को ट्राई कीजिए, अपने बालों को लगाइए, बालों में ज़रूर उस पर मसाज कीजिए ताकि वो रूट्स तक जाए, बस ऊपर ऊपर से नहीं, आपके रूट्स तक वो hair oil जाना बहुत ज़रूरी है। जब हम लोग रूट्स को लगाएंगे तो वो झाड़ भी बड़ा हो जाएगा। इसी तरीके से जब हमारे बालों में रूट्स तक वो जब ऑयल जाएगा तो हमारे बालों की डेंसिटी माशाल्लाह बहुत ही लंबी और घनी हो जाएगी और स्ट्रेंथ बड़ी हो जाएगी। अपने दुआओं में याद रखिए, ख्याल रखिए अपना। अल्लाह हाफिज़।